आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, प्रक्रिया है यहाँ पर शुक्राणु जनन में शामिल चरण कौन कौन से है उसको सही क्रम में सजाना है है ना। तो क्या होता है ये शुक्राणु जनन? शुक्राणु जनन का मतलब होता है शुक्राणुओं के बनने की प्रक्रिया, है ना। क्या होता है ये? ये शुक्राणुओं के बनने की प्रक्रिया होती है। कहाँ बनती है ये? तो यह बनती है वृषण के सेमिनिफेरस नलिका में, है ना। कहाँ बनती है? सेमिनिफेरस नलिका में यह बनती है, ठीक है, क्लियर है। तो यह तीन अवस्थाओं में पूरी होती है। पहली अवस्था जो होती है वह गुणन अवस्था होती है। इस अवस्था में क्या होता है कि बहुत सारी कोशिकाएँ जो होती है समसूत्री विभाजन करके बहुत अधिक संख्या में कोशिका तैयार करती है, जिसको हम लोग कहते हैं स्पर्मेटोगोनियल कोशिका, है ना। कौन सी कोशिकाएँ कहते हैं? स्पर्मेटोगोनियल कोशिका इसको कहते हैं, या फिर शुक्राणुजन कहते हैं, है ना। क्या कहते हैं इसको हम लोग? शुक्राणुजन कोशिका। दूसरी अवस्था होती है वृद्धि अवस्था की, है ना। इसमें क्या होता है वृद्धि अवस्था में? ये जो शुक्राणुजन है यह वृद्धि करके बनाता है प्राथमिक शुक्राणु, है ना। क्या बनाता है ये? ये वृद्धि करके बनाता है प्राथमिक शुक्राणु बनाता है। इसके बाद तीसरी अवस्था आती है परिपक्वन अवस्था, है ना। इस अवस्था में क्या होता है कि प्राथमिक शुक्राणु में अर्धसूत्री विभाजन होता है, है ना। क्या होता है इसमें? अर्धसूत्री विभाजन फर्स्ट होता है और इसके फलस्वरूप क्या होता है? द्वितीयक शुक्राणु बनता है। क्या बनता है यहाँ पर? द्वितीयक शुक्राणु बनता है। और ये द्वितीयक शुक्राणु फिर क्या होता है? इसमें फिर अर्धसूत्री विभाजन दूसरा होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है? शुक्राणु प्रसु बनता है, है ना। क्या बनता है यहाँ पर? शुक्राणु प्रसु बनता है। यह शुक्राणु प्रसु फिर रूपांतरित होकर के शुक्राणु का निर्माण करता है, है ना। और यह शुक्राणु फिर क्या होता है? शुक्रजनक नलिका से बाहर निकल जाता है। ये प्रक्रियाएँ होती है। तो चलिए इसमें क्रम हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कौन हो सकता है। अगर इस क्रम को अगर हम देखें तो सबसे पहली जो प्रक्रिया होती है बी नंबर, जो शुक्राणुजन समसूत्री विभाजन द्वारा गुणन करते हैं, है ना। तो यहाँ पर पहली अवस्था क्या हो जाएगी? बी हो जाएगी। इसके बाद जो है ये प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाएँ बनती है जो प्रथम अर्धसूत्री विभाजन से गुजरती है, यानी कि ये ए नंबर हो जाएगा।
इसके बाद अगर हम देखें तो ये फिर द्वितीयक शुक्राणु कोशिकाएं द्वितीय सूत्री विभाजन करती है, तो इसको हम लोग डी में ला दिए। इसके बाद क्या होता है, शुक्राणु प्रसु का शुक्राणुओं में रूपांतरण होता है, यानी कि सी नंबर होता है। और इसके बाद ये शुक्राणुजनक नलिका शुक्राणु शुक्राणुओं का यहाँ से मोचन हो जाता है, यानी कि ये नंबर डी नंबर विकल्प इसका जो है सही उत्तर है, है ना। उम्मीद करता हूँ आपको ये उत्तर समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।